हेलो बच्चों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं फ्रैक्शन की दूसरी क्लास। जब हमारी फ्रैक्शन की पहली क्लास हुई थी तो उसमें हमने सीखा था कि फ्रैक्शन होता क्या है और फ्रैक्शन के टाइप्स के बारे में पढ़ा था। आज हम देखेंगे कि फ्रैक्शन के जो भी आपको सम्स आते हैं, सम्स का मतलब फ्रैक्शन में जो भी आपको क्वेश्चंस आते हैं लाइक प्लस के, माइनस के, इंटू के, डिवाइड के, उनको किस तरीके से करना है, वो सारे केसेस की बात हम आज करने वाले हैं। We can say fraction वाले प्लस, फ्रैक्शन वाले माइनस, फ्रैक्शन वाले इंटू, डिवाइड, मिक्स्ड फ्रैक्शन वाले प्लस माइनस, सारी चीज़ें आज हम सीखेंगे। तो आपको क्लास को लास्ट तक देखना है, आप फिर प्लस माइनस इंटू डिवाइड आपका सारा कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो जाएगा। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो भी बच्चे Sainik school, military school class six, nine entrance exam की तैयारी करना चाहते हैं, Online Paid Batch लेना चाहते हैं, वो एक अप्रैल से हमारा नया बैच ज्वाइन कर सकते हैं। मीन्स एक अप्रैल से बैच स्टार्ट हो रहा है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। आप पहले क्वेश्चंस के सीक्वेंस देखो। अभी मैंने डिवाइड के क्वेश्चन नहीं लिए, मैं उनको भी ऐड करूंगा आज की ही क्लास में। ये सारी क्वेश्चंस हम आज देखने वाले हैं। आप देखोगे पहला क्वेश्चन देखो, दूसरा क्वेश्चन देखो। पहला क्वेश्चन क्या है, नॉर्मल है। दूसरा क्वेश्चन आपका मिक्स्ड फ्रैक्शन का है। आप देखो डिनोमिनेटर जो है सेम है पहले क्वेश्चन में भी, दूसरे क्वेश्चन में भी। तो पहले हम दो क्वेश्चन देखेंगे, ये और ये। ऐसे प्लस जिनका डिनोमिनेटर सेम होता है उसमें क्या करना पड़ता है, फिर उसके बाद जिनके डिनोमिनेटर्स अलग होते हैं, इस तरीके से धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करने वाला हूं। जब भी आपको कोई प्लस मिले तो आपको देखना है कि जो आपका फ्रैक्शन है उसके डिनोमिनेटर्स इक्वल हैं या नहीं। जब आपने देखा कि आपके डिनोमिनेटर्स जो हैं वो इक्वल हैं तो आपको क्या करना है, जैसे आपने देखा कि टोटल यहाँ पे तीन फ्रैक्शन है, हर फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर सेम है, तो वही डिनोमिनेटर जो है आप उसको एक बार ले लो, ओके। उसके बाद आपको क्या करना है, इस वाले, ओके, जब डिनोमिनेटर सेम हो तो ये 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 जो आपको तीन बार एट दिख रहा है आप उसको एक बार लिख लो और ऊपर के जो भी न्यूमरेटर्स हैं उनको एज इट इज लिख लो। One plus five plus seven, आप इसको सॉल्व कर दो, पाँच एक छः सात तेरह, थर्टीन अपॉन एट, ये सॉल्व हो गया। मीन्स अगर हम प्लस की बात करें और डिनोमिनेटर्स होते हैं सेम तो कितना आसान है, जो तीन बार सेम हो या चार बार, जो भी डिनोमिनेटर जितनी बार भी सेम हो आपको उसे एक बार लिख लेना है और ऊपर के सारे न्यूमरेटर्स आपको एज इट इज लिख लेने हैं, फिर आपको नॉर्मली सम कर देना है। एक्चुअल में इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, जो डिनोमिनेटर्स होते हैं आपको करना होता है उसका एलसीएम। मींस कोई भी प्लस या माइनस अगर आपको फ्रैक्शन का मिलता है, ठीक, तो आपको उनके डिनोमिनेटर्स का क्या करना पड़ता है, एलसीएम।
देखो, मैंने आपको तरीका तो बता दिया, एकदम नॉर्मल है, लेकिन इसके पीछे का कॉन्सेप्ट जानो, क्योंकि जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो आपका केस नॉर्मल रहेगा, लेकिन जब डिनोमिनेटर अलग रहेंगे तो आपको इसके पीछे का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, तभी वो क्वेश्चन बनेगा। तो इसको करने में कॉन्सेप्ट क्या लगा है, आपको डिनोमिनेटर्स का निकालना था एलसीएम, तो आपने निकाल लिया, एलसीएम एट आया, सेम सेम नंबर का एलसीएम सेम आता है, ठीक। उसके बाद क्या किया आपने, नीचे वाले नंबर से इसको डिवाइड किया और फिर जो आएगा ऊपर वाले से मल्टीप्लाई किया। आप करके देखो, इससे आपने इसको डिवाइड किया वन आया, वन का इंटू वन से किया वन, इससे इसको डिवाइड किया वन आया, वन का इंटू फाइव से किया फाइव, इससे इसको डिवाइड किया वन आया, वन का इंटू सेवन से किया सेवन, आपने इन सबको जोड़ दिया। यहाँ पे वैल्यूज कुछ भी बदली नहीं है, उसके पीछे का जो कारण है वो ये है कि डिनोमिनेटर्स सेम है। अगर डिनोमिनेटर्स में अलग ले लूं तो सारी चीज़ें बदल जाएंगी, बट जब डिनोमिनेटर्स अलग वाला क्वेश्चन आएगा उसको तब देखेंगे। अभी नॉर्मली तरीके से हम समझेंगे। डिनोमिनेटर्स जो भी है उसको एक बार लिख लो, न्यूमरेटर्स आप वैसे ही उतार दो और सॉल्व कर दो। तो ये पहला क्वेश्चन हो गया। अभी दूसरा क्वेश्चन देखेंगे हम। अभी दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, दूसरा क्वेश्चन में क्या करना है। दूसरा क्वेश्चन जो है उसके भी डिनोमिनेटर्स आप देख सकते हैं सेम है, लेकिन वो मिक्स्ड फ्रैक्शन का है। देखिए, six write two upon seven plus three write one upon seven plus two write three upon seven. अब इसको करने के क्या क्या तरीके हैं, देखो एक तरीका तो ये है कि आप इसको नॉर्मली फ्रैक्शन में चेंज करो, मींस इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करो। कैसे करोगे? डिनोमिनेटर सेवन है, लिख लो, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर्टी टू में टू जोड़ा forty four, plus seven three जा twenty one, twenty two by seven, फिर प्लस सेवन टू जा फोर्टीन, थ्री सेवनटीन बाई सेवन। अब आप देख रहे होंगे इसके पहले वाले क्वेश्चन जैसा ये बन चुका है, मिक्स्ड फ्रैक्शन से इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बन गया, डिनोमिनेटर सेम ऑलरेडी थे। फिर मैंने आपको बताया डिनोमिनेटर्स अगर सेम है तो उनको एक बार लिखो, न्यूमरेटर्स आपको एज इट इज उतार लेना है, फिर आपको सॉल्व कर देना है। चलिए सॉल्व कर देते हैं। सात दो नौ, चार तेरह की एक, तीन चार एक पाँच, दो सात एक आठ, एटी थ्री अपॉन सेवन आया है गाइज। चलो एक बार चेक कर लेता हूँ, चार दो छः सात तेरह एक तीन चार दो छः दो, बिल्कुल राइट है, एटी थ्री अपॉन सेवन। लेकिन हो सकता है कि ये जो क्वेश्चन था आपका ये मिक्स्ड फ्रैक्शन वाला था, तो हो सकता है कि जो आंसर हो वो भी वो भी मिक्स्ड फ्रैक्शन में निकालना हो। ज़्यादातर ऐसा ही होता है, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पेपर में मिक्स्ड फ्रैक्शन का प्लस आता है तो ऑप्शंस भी मिक्स्ड फ्रैक्शन में होने के चांसेस 99% होते हैं। तो हम इसका मिक्स्ड फ्रैक्शन निकालेंगे, सेवन से 83 को डिवाइड करेंगे, सेवन वन जा सेवन, वन बचा, थ्री उतरा, सेवन वन जा सेवन, क्या बचा आपका सिक्स। तो आपको मैंने क्या बताया था, जो डिनोमिनेटर में सेवन है वही लिख लो, जो आपका इलेवन आया है क्वोशेंट वो आप यहाँ लिखो, और जो आपका रिमाइंडर आया है सिक्स वो ऊपर लिखो। तो आपने देखा इसका आंसर क्या आया सॉल्व करने में, eleven right six upon seven, यहाँ लिख, लिख लो eleven right six upon seven. तो आपने एक तरीका इसका ये देखा, लेकिन मैं आपको इसका एक दूसरा तरीका दिखाऊंगा जिसमें आपका जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा आसान होने वाला है। ठीक, चलिए ये हो गया। इसका दूसरा तरीका क्या है अब हम उसकी बात करते हैं। आपने देख लिया कि जो आपका क्वेश्चन है वो मिक्स्ड फ्रैक्शन का है, उसको प्लस करना है। अभी आप इसको भूल जाओ, ठीक है, इसको छोड़ दो, बस चेक करेंगे लास्ट में कि आंसर सेम आया या नहीं। आपने देखा कि प्लस करना है सभी क्वेश्चंस में, आपको ध्यान होगा और नहीं ध्यान है तो मैं अभी बता देता हूं, ठीक है। मान लो अगर कहीं कोई फ्रैक्शन लिखा है four right two upon three, तो इस फ्रैक्शन को हम लिख सकते हैं four plus two upon three. इसे हम ऐसा लिख सकते हैं और इसे हम ऐसा लिख सकते हैं। मन हो तो इनके बीच में प्लस लगा दो और प्लस लगा है, मन हो तो हटा दो। ये आपको याद रखना है। अगर आपको ये याद रहेगा तो आप क्या करोगे, जब आपको ये याद रहेगा तो आप क्या करोगे, आप इसे लिखोगे इस तरीके से six plus two by seven plus three plus one by seven plus two plus three by seven. मैंने सबके ये जो राइट में वेल राइट इसे, इसे जो भी बोलते हैं, जैसे कुछ बच्चे two right three by seven, three right one by seven, तो ये वाली जो वैल्यूज़ है इनको आप क्या, मैंने खोल दिया है, ठीक, ओके। अब आप देखो ये सिक्स, ये थ्री और ये टू, इनको आप अलग ले लो, six plus three plus two, इनको अलग से सम करो। फिर जो फ्रैक्शन वाली वैल्यूज़ बची हैं two by seven plus one by seven plus three by seven, आप इनको अलग सॉल्व करो। आप अभी ये मत सोचना कि ये कितना सर बड़ा जा रहा है, एक बार इसको मैं सिखा दूं आपको, फिर डायरेक्ट बताऊंगा कैसे करोगे। छः तीन नौ दो ग्यारह, देखा आपने, इसको सॉल्व करो। आपको पता है जब डिनोमिनेटर सेम हो तो एक बार लिखना है, और ऊपर की वैल्यूज़ जो हैं उनको आप क्या करोगे, two plus one plus three, देखो आपका आंसर आ गया eleven plus six by seven, इसको हम लिख सकते हैं eleven right six by seven. आप देख सकते हो आंसर सेम है। अब इंप्लीमेंट क्या करना है, जब आपको ये बनने लगे तो आपको क्या करना है, जब भी ऐसा क्वेश्चन दिखे आप सीधे आंसर, आप सीधे यहां से यहां पे जंप कर सकते हो। कैसे कर सकते हो, I will help you.
आपने देखा कि ये सिक्स थ्री टू मिक्स्ड वाले फ्रैक्शंस हैं, तो आपने छः तीन नौ दो ग्यारह इनको जोड़ के सीधे आपने इलेवन लिख लिया, ठीक है। आपने देखा डिनोमिनेटर्स क्या है, सेम है, एक बार लिख लो, लिख लिया तो उनकी वैल्यूज भी ऊपर की एज इट इज आ जाएंगी, तो two one three three six. आपने देखा यहाँ से आप सीधे यहाँ आ सकते हो। तो ये कॉन्सेप्ट है, आपको ध्यान रखना होगा। अभी हम आगे बढ़ेंगे और अपना थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अभी हमने दो क्वेश्चन करे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका ये वाला, five upon three plus two upon five plus three upon ten. चलो मैंने आपको बताया ना, अभी हमने दो ऐसे क्वेश्चन देखे जिसका डिनोमिनेटर सेम था, लेकिन यहाँ डिनोमिनेटर्स क्या हैं, अलग हैं। तो ऐसे फ्रैक्शंस का प्लस, ऐसे फ्रैक्शंस का सम जिसके डिनोमिनेटर्स क्या हैं, अलग अलग हैं, उसको कैसे करोगे? तो आपको क्या करना है, ये जो आपके डिनोमिनेटर्स हैं, एक मिनट, ओके, तो मैं कहाँ पर था, हाँ, ऐसे फ्रैक्शंस का सम जिसके डिनोमिनेटर्स अलग हैं, आपको क्या लेना है, सबसे पहले उनका एलसीएम। तो थ्री, फाइव और टेन आपको इनका लेना है एलसीएम। तो अब एलसीएम निकालना आपको एलसीएम वाली क्लास में देखना होगा, ठीक है। जिसको प्रॉब्लम है एलसीएम निकालने में वो RMC Academy एलसीएम लिखेगा, तो एलसीएम की कई सारी क्लासेस हैं। चलो, तो थ्री, फाइव और टेन का आप एलसीएम निकालोगे तो एलसीएम कितना आएगा, थर्टी आएगा, ठीक है। एलसीएम कितना आएगा, थर्टी आएगा। ओके, फिर करना क्या है, सबसे पहले आपको एलसीएम निकालना था, आपने निकाल लिया, नीचे वाले नंबर से इसको डिवाइड करो, फिर जो आए ऊपर वाले से मल्टीप्लाई। चलो देखते हैं, थ्री से थर्टी को डिवाइड करोगे टेन आएगा, टेन का मल्टीप्लाई फाइव से करो फिफ्टी आया, प्लस फाइव से आप इसको डिवाइड करो सिक्स आएगा, सिक्स का मल्टीप्लाई टू से करो ट्वेल्व आएगा, टेन का टेन से आप थर्टी को डिवाइड करो थ्री आएगा, थ्री का मल्टीप्लाई थ्री में करो नाइन आएगा। अब आप सम कर दो, fifty ten sixty, sixty two, sixty two में नाइन जोड़ोगे आप तो कितना आएगा, सेवेंटी वन अपॉन थर्टी। ये हो गया। ये केस आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्रैक्शन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट केस जो है वो यही वाला है, क्योंकि जब प्लस या माइनस जिसके डिनोमिनेटर्स अलग होते हैं तो उसमें आपको ये रूल्स फॉलो कराना होता है, क्योंकि जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो चीज़ें एज इट इज़ उतर आती हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट यही वाला केस है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं हम।
क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। Four write two by three plus four write one by two plus three write one by six. आपको ध्यान होगा जस्ट इसके इसके एक क्वेश्चन के पहले मैंने कराया था मिक्स्ड फ्रैक्शन वाला सम, आपको बताया था कि इसको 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 अलग जोड़ो और इनके जो ये मेन फ्रैक्शंस है इनको अलग जोड़ो। वहाँ हमने एकदम आसानी से कर लिया था क्योंकि जो डिनोमिनेटर थे वो सेम थे, लेकिन यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है वो सेम नहीं है। लेकिन हम इसको भी जल्दी ही करने वाले हैं गाइस। देखो आपको पता है four write two upon three को हम four plus two upon three लिखते हैं, तो अब मैं पूरा नहीं लिखूंगा, मैं सीधे आपसे ये कहूंगा ये फोर आप ले लो, ये फोर ले लो, ये थ्री ले लो, तो चार चार आठ तीन ग्यारह, आप इसे ऐसे लिखो, प्लस इनके जो बचे फ्रैक्शंस हैं two upon three plus one upon two plus one upon six, इनको आप अलग सॉल्व करो। ठीक, अब ये डिनोमिनेटर्स का अलग वाला केस है तो इनको सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे सॉल्व करना पड़ेगा देखो, थ्री टू सिक्स का एलसीएम सिक्स आएगा, इससे आपने इसको डिवाइड किया टू आया, टू का इंटू टू से किया फोर आया, प्लस इससे आपने इसको डिवाइड करा थ्री आया, थ्री का इंटू वन से करा थ्री आया, इससे इसको डिवाइड करा वन, वन का इंटू वन से करा वन, इलेवन प्लस चार तीन सात एक आठ, एट अपॉन सिक्स। आपको याद रखना है आप फ्रैक्शन में किसी भी जगह पर ऊपर नीचे कट कर सकते हो, किसी भी जगह पर प्लस माइनस इंटू डिवाइड, कोई कोई फ्रैक्शन आप उसको आपस में न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को कट कर सकते हो अगर वो कट हो रहा है तो। आप देखोगे यहाँ पर कट हो रहा है एट अपॉन सिक्स, ये दोनों ही किससे कट रहे हैं, टू से, टू से एट को कट करोगे फोर, टू से सिक्स को कट करोगे थ्री, आपका eleven plus four upon three आया। आपको केस बता चुका हूं, प्लस आप लगा भी सकते हो हटा भी सकते हो, तो eleven write four by three आपका आंसर है। ठीक है गाइस, ओके। एक और चीज है, eleven write four upon three है, इसको अभी और सॉल्व करा जा सकता है। कैसे सॉल्व करा जा सकता है, eleven plus four upon three है, फोर अपॉन थ्री को अगर आप राइट में लिखोगे तो कैसे लिखोगे, one write one upon three. देखो भूल ना गए हो, मैं एक बार वापस से बता देता हूँ, थ्री वन ज़ा थ्री, वन आया। इससे आपको मिक्स्ड फ्रैक्शन में बदलने के लिए जो डिनोमिनेटर में थ्री है वो वही लिख दो, ठीक है। जो क्वोशंट आता है ये क्वोशंट वो यहाँ लिखो, जो रिमाइंडर आता है वो यहाँ। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में हमने बदल लिया। अब डायरेक्ट भी बदल सकते हो, थ्री लिख लो एज इट इज. थ्री का टेबल आप कितनी बार पढ़ सकते हो फोर को डिवाइड करने के लिए, वन टाइम, और वन टाइम यहाँ लिखो। फिर जो रिमाइंडर बचता है, फोर में से थ्री गया तो वन, वो यहाँ लिखो।
तो आप इसे लिख सकते हो one write one upon three. आपको पता है कि इनके बीच में भी प्लस आ जाएगा, तो eleven plus one plus one upon three. ये सब मैं बहुत एक्सप्लेन करके समझा रहा हूँ, आपको पता है कि इसका वन सीधे इसमें जुड़ जाएगा, ये बन जाएगा आपका twelve write one upon three. तो एकदम डिटेल में बता रहा हूँ जिससे कोई चीज़ मिस ना हो और आप एकदम अच्छे से इसे सीख लो। तो हम अभी किस क्वेश्चन तक आ चुके हैं, इस क्वेश्चन तक हमने कर लिया है। अब हमें क्वेश्चन नंबर फाइव को हिट करना है। और क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, क्वेश्चन नंबर फाइव आपके लिए इतना आसान होने वाला है कि हम वहीं पर कर लेंगे, हमें इधर क्वेश्चन ही नहीं उतारना पड़ेगा, है ना। सीखने के बेनिफिट्स आपको अब धीरे धीरे मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। देखिए कैसे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, मैं क्या कह रहा था आपको नहीं करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं मैंने आपको बताया जब डिनोमिनेटर्स होंगे सेम तो प्लस हो या माइनस, डिनोमिनेटर्स अगर सेम है तो उसको आप एक बार लिख लो, और जो ऊपर के आपके न्यूमरेटर्स आपको दिख रहे हैं उसको भी आप एज इट इज लिख लो, eight minus four minus two. अब जब इसको आप सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, देखो एट में से फोर गया तो फोर आया, फोर में से टू गया तो टू आया, two by nine is the answer. देखा आपने कितनी आसानी से आंसर मिल गया। मींस ओवरऑल और डायरेक्ट अगर करने की बात करें तो डिनोमिनेटर सबके सेम है, आप एक बार लिख लो। आपको पता है न्यूमरेटर्स एज इट इज उतरेंगे, सेम सेम, डायरेक्ट डिवाइड कर दो, ये लिखने की जरूरत ही नहीं है। ये केस आठ में से चार गया चार, चार में से दो गया दो, ये आपका आंसर है। इस तरीके से आपको करना है। चलिए आगे के क्वेश्चंस पे बढ़ते हैं अब हम। Give me some seconds guys. चलिए तो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखना था हमें। Eight write seven upon four minus four write five by four. अच्छा आपने एक चीज तो समझ ली। अच्छा इसके दो क्वेश्चन लेंगे हम, यहीं पे मेन कॉन्सेप्ट है समझने वाला। Eight write seven by four plus four write five by four. अब मेरी बात समझिएगा, मैं आपको इस क्वेश्चन में ये केस मैं रिपीट कर मतलब बता चुका हूं कि जब eight write seven upon four को आप लिख सकते लिख सकते हो eight plus seven upon four, फिर प्लस इसे आप लिख सकते हो four plus five upon four, ठीक, इसको आप ऐसे खोलोगे, लेकिन आप इसको कैसे खोलोगे? यहां पे थोड़ा सा केस अलग है। कैसे अलग है मैं आपको बताता हूं। देखो इसके पहले कोई साइन नहीं है माइनस का, कुछ नहीं है तो प्लस का मानेंगे, प्लस से कोई प्रॉब्लम नहीं। आप इसे लिख सकते हो eight plus seven upon four. लेकिन आप ये जो आपका जो मैंने सर्कल के अंदर रखा है मिक्स्ड फ्रैक्शन, आप देख रहे हो इसके पहले माइनस है। ये माइनस कहता है कि ये माइनस कहता है कि ये माइनस इसके साथ भी लगेगा और ये जो फाइव अपॉन फोर है इसके साथ भी लगेगा। बस यही एक डिफरेंस है। अगर इसके पहले प्लस है तो दोनों प्लस में आएगा, लेकिन अगर इस मिक्स्ड फ्रैक्शन के पहले माइनस है तो दोनों के साथ माइनस आएगा। यही चीज पर बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, तो ये केस ध्यान रखिएगा। इसको सॉल्व करोगे तो आठ चार क्या आएगा आपका, बारह आएगा, प्लस इन दोनों को जब सॉल्व करोगे तो आप देखोगे कि चार चार सेम है, सात और पाँच क्या होगा, seven plus five, twelve plus twelve upon four, है ना, ट्वेल्व प्लस, मैंने कहा ना ऊपर नीचे आप कहीं पर भी कट कर सकते हो, तो इससे आपने इसको डिवाइड करा थ्री, आंसर आ गया फिफ्टीन। आप देख रहे हो फ्रैक्शन हो गया खत्म, क्योंकि क्वेश्चन तो मेन ये था जो मुझे बताना था, बट एग्जाम्पल के लिए मैंने कंपैरिजन बता दिया कि किस तरीके से आप इसे ओपन करोगे। तो कोई बात नहीं, इसका आंसर फिफ्टीन आ गया है, बिल्कुल राइट करा है हमने। अब इधर देखो, आठ में से चार गया तो क्या आएगा, चार आएगा, फिर प्लस। अब देखो seven upon four minus five upon four, ये कोई मुश्किल केस नहीं है, आपको पता है इसका एलसीएम सेम आएगा, ऊपर के नंबर्स भी क्या हैं एज इट इज आ जाएंगे। फोर प्लस माइनस करोगे तो टू बाई फोर, सॉल्व करो, फोर प्लस इसको कट करोगे तो वन बाई टू, टू से कट हो जाएगा, इसे लिख सकते हैं four right one upon two. तो इस तरीके से करना है। ओवरऑल कह सकते हो कि आज जो सेकंड क्लास है हमारी फ्रैक्शन की जो आज हम कर रहे हैं, इसमें हम लोग आज टोटल सीखने वाले हैं फ्रैक्शंस के प्लस माइनस। तो हमने कहीं ना कहीं प्लस माइनस तो सीख लिए हैं। एक क्वेश्चन और है प्लस माइनस का, फिर उसके बाद इनटू डिवाइड के सेक्शन में हम आ जाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको हटाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक्चुअल में मैंने हर हर चीज़ के डबल डबल क्वेश्चन इसलिए बनाए हैं, एक में डिनोमिनेटर सेम है, एक में डिनोमिनेटर अलग है, एक में डिनोमिनेटर सेम है, एक में डिनोमिनेटर अलग है, इस तरीके से जिससे आप सीख अच्छे से पाओ। तो अभी जो क्वेश्चन किया है सेम वही क्वेश्चन, लेकिन इसमें जो आपके डिनोमिनेटर्स है वो अलग होंगे। देखिए क्वेश्चन है आपका Eight write one upon three minus seven write one by four. देखो इसे आप लिखोगे eight plus one by three, mixed fraction के पहले माइनस है तो माइनस दोनों के साथ आएगा। तो अगर ये ये वाली ये वाला जो आ, केस है अगर आप ये सीख लो तो आप डायरेक्ट भी कर सकते थे। देखो जैसे आठ में से सात गया एक, अगर आप ये सीख जाओ तो आप यहीं पे माइनस कर सकते हो कि यहाँ माइनस लगा है, एट में से सेवन गया तो वन, ठीक। उसके बाद क्या बच रहा है, one upon three minus one upon four. आप यहां से यहां से सीधे यहां आ सकते थे कि आपको वन अपॉन थ्री में से माइनस करना पड़ेगा वन अपॉन फोर, अगर आपको पता हो कि ये माइनस इसके साथ भी आएगा, ये माइनस इसके साथ भी आएगा, ठीक। तो वन प्लस, अब एलसीएम से सॉल्व होगा, इनका एलसीएम ट्वेल्व आया, नीचे वाले से डिवाइड करोगे फोर, फोर का इंटू वन से फोर, इससे इसको डिवाइड करा थ्री, थ्री का इंटू वन से करा थ्री, आ गया one plus one by twelve. इसे हम लिख सकते हैं one write one upon twelve. ठीक है गाइस, तो one write one upon twelve हमने सॉल्व कर लिया है, पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। चलो मल्टीप्लाई के केस में आ जाते हैं जल्दी से। क्वेश्चन नंबर एट देखो, two upon three into four upon five. अब आप देखेंगे इंटू में, देखो एक चीज याद रखना, आप प्लस कर रहे हो, माइनस कर रहे हो, इंटू कर रहे हो, डिवाइड कर रहे हो, ऊपर नीचे कहीं पर भी काट सकते हो अगर कट रहा है तो। प्लस में भी काट सकते हो, माइनस में भी, इंटू में भी, डिवाइड में भी, ऊपर नीचे, मतलब एक ही फ्रैक्शन है, ऊपर नीचे आप कट कर सकते हो। किस तरीके से, लाइक यहां पर मान लो लिखा है एट अपॉन सिक्स, तो ऊपर नीचे अगर कट रहा है तो काट दो, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स। इस तरीके से आप कट कर सकते हो कहीं भी, क्योंकि एक ही फ्रैक्शन में कट किया है, एक ही फ्रैक्शन के न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को कट करा है, तो ये हम कहीं पर भी कर सकते हैं, प्लस माइनस इंटू डिवाइड। लेकिन तो ये काम तो सब में कर सकते हैं, तो ऐसा क्या है कि इसमें कुछ एक्स्ट्रा कर सकते हैं इंटू में। इंटू में आप चाहो तो आड़ा टेढ़ा भी कट कर सकते हो। किस तरीके से मैं आपको समझाता हूं, चलो पहले समझा देता हूं। जैसे मैंने कहा four upon three into seven upon two, आपने देखा ऊपर नीचे यहां नहीं कट रहा, ऊपर नीचे यहां नहीं कट रहा, लेकिन आप देखोगे कि न्यूमरेटर अगर हम इसका ले लें और डिनोमिनेटर इसका ले लें, हम ले सकते हैं। मल्टीप्लाई है गाइस, मल्टीप्लाई में पॉसिबल है। तो एक इंटू ही ऐसा केस होता है कि जिसमें आप एक न्यूमरेटर इसका ले लो, एक डिनोमिनेटर इसका ले लो, तो मीन्स वही कहते हैं ऊपर नीचे के साथ साथ आड़ा टेढ़ा भी कटता है। ओके, तो ये सिर्फ मल्टीप्लाई के केस में होता है। और कई बार बच्चे क्या कर देते हैं, न्यूमरेटर न्यूमरेटर को कट करते हैं, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर को कट करते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है, आप जब भी काटोगे तो एक नंबर न्यूमरेटर का होना चाहिए और एक डिनोमिनेटर का होना चाहिए, तभी कटेगा, अदरवाइज नहीं कटेगा। तो देखो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, और दोनों कटना चाहिए एक ही नंबर के, एक ही नंबर से कटना चाहिए, एक ही नंबर की टेबल में आना चाहिए। बचा टू सेवन जा फोर्टीन, थ्री वन जा थ्री। तो देखो मैंने आपको ऐसा केस भी बता दिया जिसमें कटता है, ऐसा केस जिसमें नहीं कट रहा है, तो क्या करेंगे, ऊपर का मल्टीप्लाई ऊपर से कर दिया एट आया, इसका मल्टीप्लाई इससे कर दिया फिफ्टीन आया। ये हो गया मल्टीप्लिकेशन का केस। चलो इसी के साथ साथ ये नाइन्थ क्वेश्चन जो है उसको भी बताते हैं। One write three by four into two write one by five. Don't worry, अगली क्लास जो होगी इससे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होंगे, उसमें हम आपको और इंटू प्लस माइनस जो भी है, लेकिन ओके ये तो चलो ठीक है, हम करते रहेंगे डिस्कस जब प्रैक्टिस करेंगे। अगली क्लास जो फ्रैक्शन की होगी उसमें हम डेसिमल फ्रैक्शन के बारे में पढ़ेंगे। चलो इसको देखो, देखो इनटू में आपको एक बात बता दूं, जिस तरीके से मैंने eight write one upon three को खोला है, eight plus one upon three, ये काम आपको करना है सिर्फ प्लस में और माइनस में, इनटू में ऐसा नहीं करना है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, जिस तरीके से मैंने इसको खोला है ऐसे, आपको ये काम सिर्फ प्लस और माइनस में करना है, इनटू में कभी खोलना नहीं है। ओके, क्योंकि इनटू में खोलोगे समस्या बढ़ जाती है, हमें समस्या बढ़ानी नहीं है ना, इसलिए सिर्फ प्लस और माइनस में खोलते हैं। चलो सॉल्व करते हैं। फोर वन ज़ा फोर, थ्री सेवन अपॉन फोर आया। आपको इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन को ऐसे चेंज करना होगा इम्प्रॉपर में। फाइव टू ज़ा ten, one eleven upon five क्या आया, ऊपर का मल्टीप्लाई ऊपर से करो, नीचे का मल्टीप्लाई नीचे से करो, हो गया सॉल्व। ठीक है, तो ये इनटू के केसेस भी मैंने आपको बता दिए। ऐसे केसेस बताए जिसमें कट नहीं रहा है, ऐसे केसेस बताए जिसमें कट रहा है, सिंप्लीफाई हो रहा है, कट करने को सिंप्लीफाई होना कहते हैं। ठीक है, अभी डिवाइड का एक भी केस नहीं बताया है, तो अब जो केस है वो डिवाइड का है। चलो डिवाइड का केस मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए आपने एक क्वेश्चन लिया four divide by two. Actual में अगर मैं इसका तरीका देखो, इसका आंसर होगा टू, मेरी बात समझिएगा, फोर डिवाइड बाई टू लिख दिया, आंसर होगा टू। मैं अगर आपको अब क्वेश्चन दे दूं टू डिवाइड बाई फोर, तो कई बच्चे इसका भी आंसर टू लिख देते हैं। ये क्या है, गलत है। ओके, ये क्या है, गलत है। मैं आपको बताता हूं कैसे होगा ये सॉल्व।
इसके पीछे का आपको लॉजिक समझना होगा। टू डिवाइड बाई फोर। देखिए डिवाइड जब हम करते हैं तो करते क्या हैं, ये जो राइट में नंबर होता है हम इससे इसको डिवाइड करते हैं, ये जो राइट में नंबर होता है हम इससे इसको डिवाइड करते हैं। आप टू का टेबल पढ़ो कि फोर आ जाए तो आप देखोगे टू का टेबल टू बार पढ़ोगे फोर आ जाएगा, लेकिन आप जब फोर का टेबल पढ़ोगे तो फोर की टेबल में टू कभी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि फोर से छोटा नंबर है आपका टू, तो कभी नहीं आएगा। तो ज़रूरी नहीं कि हर बार आपको डायरेक्ट डिवाइड करने में आंसर मिल जाए, तो फिर हमें तरीका पता होना चाहिए कि इस टू को निकालने का दूसरा तरीका क्या है। ये तो आप सब कर ही लोगे, दूसरा तरीका क्या है? तो डिवाइड कहता है कि जब आप मुझे सॉल्व करोगे तो मुझे बदल लो आप इनटू में, बदल लिया, और फिर कहता है कि ये जो राइट साइड में नंबर है इसको रेसिप्रोकल कर दो। तो रेसिप्रोकल क्या होता है मैं आपको बताया था, मैंने आपको फिर से रिपीट कर देता हूँ। थ्री अपॉन फोर का अगर रेसिप्रोकल देखोगे तो फोर अपॉन थ्री, न्यूमरेटर बन जाता है डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर बन जाता है न्यूमरेटर। लेकिन एक ऐसी सिचुएशन कि जब फ्रैक्शन हो ही ना तो क्या करेंगे, हम मानते हैं डिनोमिनेटर में होता है वन, अब पलटाएंगे तो आएगा वन अपॉन थ्री। ये काम हमें करना पड़ता है, ठीक। तो यही हम यहाँ पर इंप्लीमेंट करने वाले हैं। ये डिवाइड बन गया इनटू, इस टू को पलटाओगे तो वन अपॉन टू। अब कट कर दो, टू से इसको डिवाइड करो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, आंसर आ गया टू। सेम यहाँ पर करो, टू है लिख लो, डिवाइड को चेंज करोगे तो इनटू बन जाएगा, फोर को लिख सकते हो आप वन अपॉन फोर, कट करो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, वन का इंटू वन से करो वन आएगा। यार देखना, ऊपर का इंटू ऊपर से करके ऊपर लिखो, जो नीचे बचा है उसे नीचे लिखो, ठीक है ना, इसमें कुछ छेड़खानी नहीं करना है वरना गलत हो जाएगा। तो इस तरीके से सॉल्व करते हैं डिवाइड का केस। तो चलो अब मैं एक क्वेश्चन लेता हूँ, क्वेश्चन की बात करते हैं, डिवाइड का केस। कहीं ना कहीं फिर हमारा एक कंप्लीट सेशन हो जाएगा कि एक क्लास जिसमें हमने plus minus into divide fractions के सीखे हैं कि किस तरीके से उन्हें करा जाता है। जैसे मान लीजिए मैंने आपको क्वेश्चन दे दिया three upon sixteen divide by seven upon four, मान लीजिए ये डिवाइड आ गया, तो आपको क्या करना है, सिंपल सा तरीका है, three upon sixteen as it is, divide को बनाओगे आप इंटू, इसको कर दोगे रेसिप्रोकल तो सेवन अपॉन फोर बन जाएगा आपका फोर अपॉन सेवन, कट करो, फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन।
ऊपर नीचे भी कट सकता था, लेकिन कटना तो चाहिए, ऊपर नीचे नहीं कट रहा था इसलिए सीधे मैंने आड़ा टेढ़ा काट दिया। लेकिन हाँ, मैं दो ऊपर ऊपर के नंबर, दो नीचे नीचे के नंबर नहीं कट कर सकता। तो अब हम कर देंगे ऊपर ऊपर का मल्टीप्लाई और नीचे नीचे का मल्टीप्लाई। थ्री का मल्टीप्लाई वन से करोगे थ्री आएगा, फोर का मल्टीप्लाई आप सेवन से करोगे तो ट्वेंटी एट आएगा। तो आज की क्लास में हम लोगों ने कहीं ना कहीं ये सीख लिया है कि फ्रैक्शंस के किस तरीके से आप प्लस माइनस इंटू डिवाइड कर सकते हो। ओके, तो ज़रूर बताइएगा कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। जो बच्चे चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं, वो सब्सक्राइब भी कर लें। तो मिलते हैं अगली क्लास में, जिसमें हम डेसिमल फ्रैक्शन की बात करेंगे। बाय बाय बच्चों।